फिल्मेकर संजे लीला भनसाली की फिल्मे जब हम देखते हैं तो हमें ऐसा नहीं लगता है कि हम फिल्म देख रहे हैं हमें ऐसा लगता है कि हम उस एरा में चले गए क्योंकि संजे लीला भनसाली जब फिल्म मनाते हैं लेकिन उस फिल्म के लिए उन्हें कीमत भी बहुत चुकानी पड़ी, उनके सेट तोड़े गए, सेट पर आग लगाई गई, उन्हें थपड मारा गया और उन पर कहीं इल्जाम लगाए गए. ये फिल्म थी पडमावती जिसका नाम आगे चल कर रखा गया, पडमावत क्योंकि इस फिल्म के नाम पर भी बबाल मच गया था. संजी लीला भंसारी ने इस फिल्म के जरिये कहानी बताई थी कि कैसे पडमावती पर अलाउदिन खिलजी की नज़र खराब थी और कैसे राजा रतन सिंग ने पडमावती की इज़सत बचाने के लिए अपनी जान तक की कुर्बानी दे दी और फिर पडमावती ने अपनी लगे हुए एक कुण में कूद जाती है काफी एमोशनल कर देने वाली ये फिल्म थी और एक एरा की इस फिल्म ने बात थी कि तब जोहर करती थी लेडीज और उस एरा की एक ऐसी कहानी बताई कि कैसे औरते अपनी इज़सत किसी गैर मर्द के हवाले नहीं करती है उन्हें आग में कूदना मनजूर है कुछ इस तरीके से रॉंग टेख खड़े कर देने वाली ये कहानी थी ये फिल्म रिलीस तो बहुत मुश्किल से हुई और रिलीस के बात बॉक्स ओफिस पर इस फिल्म को बहुत पसंद किया गया ये बात फिल्म के बोक्स ओफिस कलेक्शन्स बताते हैं लेकिन इस फिल्म पर सवाल उठाया फिल्म इंडस्ट्री की एक अक्ट्रिस ने जिसने खुद ने इंडस्ट्री में संजे लीला भनसाली की फिल्म से ही अपने करियर की शुरुआत की ये अक्ट्रिस और कोई नहीं बलकि स्वराब भासकर है वैसे इन दिनों तो स सुराब भासकर अलग ही बातों के लिए चर्चों में रहती है लेकिन ये बात सच है कि सुराब भासकर ने गुजारेश फिल्म से अपने करियर की शुरुआत की और उसके बाद उन्होंने कई और फिल्मे की तनुएज मनू ये सारी फिल्मे बाद में आई स्वरा भासकर ही वो अक्रिस थी जिसने इस फिल्म के रिलीज होने के बाद संजे लीला भनसाली को एक लंबा चोड़ा सा ओपन लेटर लिखा और इसमें संजे लीला भनसाली की इस कहानी के बारे में महुत सारी चीज़े लिखी अगर अभी आपको लेटर पूरा सुनाओंगी तो ये विडियो बहुत लंबा हो जाएगा लेकिन इस लेटर में कुछ चीज़े जो स्वरा भासकर ने पॉइंट आउट की थी जिसके चर्चे सब तरफ थे वो बात थी वजाईना सुरा भासकर ने संजलीला भंसाली को कहा कि सर मुझे आपकी फिल्म देखकर लगा कि मैं चलता फिरता वजाईना हूँ ये फिल्म सिर्फ और सिफ वजाईना के इर्द गेर्द ही गूमती है आपने इस फिल्म से क्या संदेश देने की कोशिश की है कि किसी के मर जाने से आप भी अपनी जिन्दगी खतम कर दोगे क्या आपको लोगों को ये संदेश नहीं देना चाहिए था कि मरने के बजाए जिन्दगी चूज की हिम्मत रखी ये किस सरका संदेश आप अपनी फिल्म से दे रहे हैं इतने बड़े फिल्मेकर होते हुए स्वरा भासकर ने ये लेटर क्यों लिखा किसके कहने पर लिखा अपनी सोच से लिखा ये तो हम नहीं कह सकते लेगिन इस लेटर के आने के बाद इंडस्ट्री में एक अलग ही बवाल बर दिया था और दो हिस्सों में ये इंडस्ट्री बटी नजर आई एक तरफ वो लोग जो स्वरा भासकर के अगेंस थे और दूसरी तरफ वो लोग जिन्हों ने स्वरा भासकर को ट्रोल किया उनके इस ओपन लेटर को क्रिटिसाइज किया एक शक्स ने स्वरा भासकर के इस open letter के लिए कहा कि स्वरा भासकर का ये letter तो बिल्कुल रद है क्योंकि स्वरा भासकर को ये ही समझ नहीं है कि संजे लीला भंसाली आज की कहानी नहीं कह रहे है वो एक एरा की कहानी कह रहे है अब चेलिए बात करते हैं फिल्म के स्टार्स की कि उन्होंने स्वरा भासकर के इस लेटर के बारे में कैसे रियाक्ट किया दिपिका पादुकोन जिन्होंने खुद में पद्मावती का किरदार निभाया था उन्होंने कहा कि मैं जादा कुछ नहीं कह पाऊंगी लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि इस फिल्म को देखने से पहले स्वरा भासकर ने शायद डिस्क्लेमर नहीं पढ़ा डिस्क्लेमर पढ़ा होता तो आज इस तरह का लेटर सामने नहीं आता इससे भी गजब जवाब तो शाहिद कपूर ने दे डाला शाहिद कपूर ने तो कहा कि हाँ मैंने सुना एक लेटर आया है लेकिन बहुत लंबा लेटर था इसलिए मुझे वो लेटर पढ़ने का टाइम ही नहीं मिला शाहिद सुना ने ये लेटर इसलिए लिखा क्योंकि संजे लीला भनसाली से उसकी कुछ पुरानी प्रॉबलम है शाहिद ने बातों ही बातों में बहुत कुछ कह दिया ये बात सच है कि संजे लीला भनसाली के साथ सुना की पुरानी प्रॉबलम है और किस तरह से सेट पर उन्हें काम करने का मौका मिला, जैसे उन पर फोकस रहूने लगा कि वो फिल्म का बहुत बड़ा हिस्सा है, लेकिन स्वरा भासकर को इस फिल्म में बहुत कम स्क्रीन स्पेस मिला शायर इसके बाद सही स्वराभासकर की नाराजगी संजे लीला भनसाली की तरफ बढ़ गई सोशल मीडिया पर भी स्वराभासकर को काफी ट्रोल किया गया लेकिन इंडस्ट्री से स्वराभासकर को सबसे बड़ा सपोर्ट मिला सोनम कपूर से सोनम कपूर ने मीडिया के सामने आकर ट्विटर पर तो कुछ नहीं कहा लेकिन स्वरा भासकर के सपोर्ट में या स्वरा भासकर की पसंद में जिनों ने भी ट्वीट किया उन ट्वीट को री ट्वीट करने का काम और उन ट्वीट को लाइक करने का काम सोनम कपूर नहीं किया इसके अलाबा सोनम कपूर ने एक मीडिया इंट्राक्शन के दौरान ये जरूर कहा कि मैंने फिल्म पद्मावत तो देखी नहीं है लेकिन स्वरा भासकर ने जो कुछ कहा है वो उनका हक है बोलने का वो उनकी सोच है और हर कोई अपना ओपीनियन रख सकता है कम ही लोग जानते हैं कि सोनम कपूर और दिपिका पादुकोर में कुछ खास बनती नहीं है दोनों गजब की कॉमपिटीटर रही है और एक टाइम पर एक दूसरे के पियार पर भद्दे इलजाम भी लगा चुकी है इतना ही नहीं बात करें संजे लीला भंसाली की तो हम सब जानते हैं कि संजे लीला भंसाली के साथ सबसे पहले काम सोनम कपूर ने किया था लेकिन बाद में भंसाली की फेवरिट दिपिका हो गई इनफार्ट राम लीला फिल्म जो है उस फिल्म के लिए सोनम कपूर ने खुद ने अउडिशन दिया था लेकिन यह फिल्म मिली दिपिका पादकोन को और इस फिल्मे दिपिका की किसमत ही चमका दी जिस पर कुछ लोगों ने ये भी कहा कि सोनम कपूर को तो स्वरा को सपोर्ट करना ही था सबसे बड़ी बात उस वक्त स्वरा भासकर खुद सोनम कपूर के साथ फिल्म कर रही थी वीरेदी वेडिंग जो की उसी साल रिलीज हुई थी जन्वरी में पदमावत फिल्म आई थी और जून में वीरेदी वेडिंग फिल्म आई थी और तो और जिस वजाइना के बारे में स्वरा भासकर ने इतना बड़ा लेटर लिखा था वजाइना को लेकर ही वीरे दी वेडिंग में इनका एक सीन था जो की वाइब्रेटर वाला सीन था और ये सीन सोशल मीडिया पर काफी चर्चा का विशे रहा था और इस फिल्म के इस सीन के बाद तो ये पूरा बवाल ही खत्म हो गया क्योंकि एक टाइम पर जो स्वरा भासकर खुद वजाइना पर सवाल उठा रही थी उनकी खुद की फिल्म में पूरा फोकस वजाइना पर ही नज़र आया